हेलो दूस्तों सौगत आपके वीडी चैनल एलेक्ट्रोनिस्पोर यूपे दोस्तों आज की वीडीयो में मैं डिटेल में पताने वाला हूँ रेजिस्टन्स टेमपरेचर डेटेक्टर जिसका शोट पॉर्म है र्टीडी और इसको और रेजिस्टर्स थर्मोमेटर से भी जाना जाता है ये हैं हमारे points of discussion तो आईए शुरुवात करते हैं सबसे पहले कि RTD क्या रहता है तो RTD जो रहता है ये एक टाइप का ऐसा sensor है जिसे हम temperature detection के लिए या पर temperature measurement के लिए इस्तमाल करते हैं ये RTD एक pure material such as platinum, copper या पर nickel wire से बना रहता है और इसका एक specific temperature पे specific resistance रहता है आईए इसका construction जानते है तो ये जो resistance thermometers या पर RTD रहते हैं इसको हम कहते हैं कि ये prop type का रहता है और इसको हम जो भी material का हमें temperature measure करना है उसमें हम उसको immerse करते हैं यानि अगर मुझे water का temperature measure करना है तो ये इसका जो probe रहेगा कुछ इस तरह से दिखाई देता है इसको हम पानी में डुबाएगे और पानी में फिर उसका temperature क्या रहता है वो measure करेगे तो ये जो है ये है एक RTD यहाँ पर आपको दोस्तों धान में देना है कि ये पुरा का पुरा sensor नहीं रहता है sensing element जो basically रहता है वो यहाँ पर tip में यहाँ पर रहेगा देखें यहाँ पर ये जो sensing material रहता है ये सबसे पहले तो किसी pure platinum, silver, copper या फिर nickel type का जो wire रहेगा इसका रहता है extremely thin wire लेता है लेते हैं हम और उसमें long wire भी लेते है और इसको फिर हम coating करते हैं ceramic material से ये जो रहता है इसको high temperature पर fire करते है और फिर annealing के लिए ये ensure किया जाता है और फिर इस sensing element को इस तरह से steel का यहाँ पर cover लगाया जाता है देखें ये जो generally cover हम use करते है यानि steel sheet यहाँ पर जो use कर रहे है ये mechanical damage से इसको protect करती है इसके अलावा high pressure tank में या फिर high temperature के लिए भी ये ready हो जाता है इसलिए इसको protecting cover का हम इस्तमाल करते है और ये जो रहेगा protective waves are drilled from the solid bars usually carbon steel और stainless steel तो carbon steel या stainless steel से इसको generally protect किया जाता है और उस पर thread भी लगाये जाते है तो इसको हम किसी pipe पे भी install कर सके या फिर किसी box में भी install इसको कर सके देखिए ये इसके उपर बाद में लगाया जाता है एक waterproof junction जो कुछ इस तरह से दिखा ही देता है आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है waterproof proof junction ये जो है ये sensitive element है यहाँ पर cover जो लगाया है steel sheet यहाँ पर provide की है lead के लिए support रहेगा और यहाँ पर इसकी connecting leads रहेगी जिसको हम further western bridge में इस्तमाल करते हैं अगर compare किया जाए photograph से तो actual rtd कुछ इस तरह से दिखाए देगा और ये है उसका constructional diagram जो आपको exam के लिए यहाँ पर इस्तमाल करना है अब बात करते हैं working principle की तो basically देखिए ये जो working principle है एक thermoregistive effect करके जाना जाता है rtd का जो thermoregistive effect है basically मैं बताता हूँ देखिए r का formula हमें पता है r is equals to rho l upon a यहाँ पर r याँने resistance की बात कर रहा हूँ रो जो रहता है यह है specific resistance यहाँ पर जिसको हम resistivity of the material कहते है l रहता है length of the conductor और a रहता है cross sectional area of the conductor यहाँ पर अगर हम बात करेगे तो देखिए यह resistance है length area और specific resistance पर dependent लेकिन यह रहता है after constant temperature अगर हम temperature metal का यहाँ पर semiconductor का वैरी करते हैं तो यहाँ पर resistance भी change होता है और इसी को exactly कहते है thermoregistive effect तो thermoregistive effect में क्या होगा तो simply whenever there is a change in the resistance change in temperature resistance also changes और generally यह जो रहता है इसका relationship हमें resistance count करना है तो resistance का जो formula रहता है कुछ इस तरह से रहता है rt equals to r reference times 1 plus alpha into delta t यहाँ पर देखिए यह जो r reference है यह reference resistance है जिसको हम zero degree पे consider करते है rt याने t temperature पे overall हमारा जो rt d रहेगा उसका temperature कितना है वो और यहाँ पर alpha जो रहता है यह रहेगा सबसे important factor है देखिए यह रहता है temperature coefficient of register exactly इसको मैं next slide में explain करने वाला हूँ और delta t जो रहता है यह रहेगा temperature difference between operating and reference temperature अब देखते हैं tcr याने temperature coefficient of resistance के बारे में जो कि इसका main focus रहेगा अब देखिए यह जो temperature coefficient of resistance है यह दो type के रहते हैं पहला जो है यह रहता है positive temperature coefficient positive temperature coefficient याने PTC जो रहता है इसका मतलब क्या है as temperature increases resistance increase याने temperature अगर बढ़ता है तो इसका resistance भी बढ़ता है और यह यूज किया जाता है यह जो property है generally exhibit करता है metal ठीक है दोस्तों और देखिए दूसरा जो type का temperature coefficient रहता है यह रहता है negative temperature coefficient NTC इसमें क्या रहेगा temperature अगर increase होता है तो resistance यहाँपर decrease होगा दीखिये यहाँ पर ptc में temperature increase हो रहाता तो resistance भी increase हो रहा था लेकिन NTC में temperature हलेनожет होता है to register डीक्रीज होता है जनरली यह property रहती है semiconductor की, तो semiconductor NTC है, और metals generally PTC को follow करते हैं, हम जो RTD के material mostly use कहते हैं, ये रहते है metals के, तो यहाँ पर हमारा जो RTD रहता है, ये positive temperature of coefficient यहाँ पर exhibit करता है और ये जो value of alpha है, ये high रहने चाहिए high के हो, तो हमारा जो temperature variation है, ये अगर ज्यादा रहेगा, तो smaller temperature के लिए resistance भी change होगा, इसका मतलब है, हम उसको major करके, फिर उसको counting के लिए इस्तमाल कर सकते हैं, temperature counting के लिए उसको इस्तमाल करते हैं, overall हम यहाँ पर सिफ resistance इस्तमाल कर रहे हैं, तो resistance का जो variation है, इसको major करने के लिए हम इस्तमाल करते हैं विस्ट्वान ब्रीज को, और विस्ट्वान ब्रीज जो है, फर्दर हम इसको resistance major करने के लिए use करेगी, इसका working में next slide में, फर्दर next slide में explain करूगा, तो सबसे पहले देखते हैं कि जो different materials रहते हैं उसके temperature coefficients क्या है तो ये अलग-अलग materials से आपर देए है आप देख सकते हैं कि इसमें जो है, ये germanium हो गया, carbon हो गया या फिर हमारा silicon हो गया, ये तीनों के तीनों जो material है, इसका negative temperature coefficient है और बाकि सभी जो materials है इसका positive temperature coefficient है generally, जितना ज़्यादा temperature coefficient रहेगा, उतना हम ज़्यादा उसको prepare करेगे तो देखे, platinum, nickel हो गया then iron हो गया इसका जो temperature coefficient है, ये ज़्यादा है इसको इलिए हम इसको generally इस्तमाल कर सकते हैं अब देखते हैं इसका जो graph है वो कुछ इस तरह से रहेगा अगर temperature vary होता है तो overall resistance कैसा रहेगा तो देखे, platinum एक आपको बिल्कुँ straight line provide कर देता है, यानि ये linear property exhibit करता है similarly copper और nickel भी mostly हमें linear output देते हैं whereas जो टेप iron है इसमें resistance variation तो अच्छा हो रहा है लेकिन ये linear नहीं है इसलिए हम जो material mostly use करते हैं for the measurement of temperature, चोकि हमें scale बनाने में easy रहेगा वो materials रहते हैं, platinum, copper और nickel, इसको मैं आखरी में explain करूगा, सबसे पहले देखते है working, तो यहाँ पर एक waste on bridge की working इस्तमाल की है देखे, ये waste on bridge है और यहाँ पर एक DC power supply लगाया है, तीन हमारे पास scale है, एक है full scale reference और measurement, सबसे पहले हम क्या करेगे, ये जो है reference, इसको adjust करेगे ये देखे, यहाँ पर तीन resistances R1, R2 और R3 इस्तमाल किये है, ये जो तीनों resistances है, ये fixed type के resistance है इसके हलावा हमारा जो R reference है, ये भी fixed resistance है सबसे पहले क्या करना है, हमें तो reference scale select करना है, और इस zero adjust को कुछ इस तरह से adjust करना है, इस terminal को कुछ इस तरह से adjust करना है कि हमें यहाँ पर zero degree, ये जो galvanometer है इसका deflection zero degree रहना चाहिए, तो ये हो गया zero adjust सबसे पहले उसके बाद हम क्या करेगे एक बार reference position, यानि zero position हमारे adjust हो गई, तो resistance और यहाँ पर RPS जो है ये इन दोनों का resistance सेम है, अब क्या करना है तो ये जो RPS है इसको connect करना है यहाँ पर full scale select करनी है और full scale select करने के बाद उसको कुछ इस तरह से adjust करना है ये scale हम vary करेगे और इसकी जो maximum position रहेगी, हमारा galvanometer जो रहेगा उसको maximum scale तक हम indicate करेगे कुछ इस तरह से हम इसको adjust करेगी, आखरी में क्या करना है तो हमें फिर use करना है measurement, अब हमारे पास कैसा zero position आ गई हमारे पास maximum position आ गई अब हमें measurement करना है तो जैसे जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये है हमारा galvanometer से galvanometer का integration zero से लेकि maximum तक हमें पता चल गया है अब क्या करेगे, तो ये RTD रहेगा, इसको हम जो भी material है, जिसका temperature measure करना है, से हमें water का temperature measure करना है, तो मैं उसको RTD को water में immerse कर दूगा और उसके बाद उसको पानी में डुबाने के बाद देखिए, क्या होगा तो ये पानी का जो actual temperature रहेगा, वो हमें यहाँ पर deflection देगा, ज़नले यहाँ पर material यूज किया जाता है वो linear scale वाला material होना चाहिए, जैसे कि हमने previously देखा है, platinum, nickel और copper ये linear output प्रोइड करते हैं so that हम क्या करें ये जो galvanometer का deflection है इसको temperature measurement के लिए इस्तमाल कर पाए कुछ इस तरह से हम उसको इस्तमाल करेंगे अब देखते हैं कि इसमें materials कों से इस्तमाल करते हैं material कों से इस्तमाल करते हैं, तो सबसे पहले platinum, platinum को क्यों प्रिपर किया जाता है तो इसका सबसे पहला है temperature range देखे, temperature range बहुत यहाँ पर wide range of temperature है platinum के लिए ये बिल्कुल minus 250 degree centigrade से लेकर 800 degree centigrade तक यहाँ पर value कर रही है then ये chemically stable रहता है और इसको thin wire के लिए भी हम इस्तमाल कर सकते हैं then ये oxidation और corrosion को resist करता है then it can withstand at severe environmental condition environmental condition अगर बहुत extreme भी हो जाए तो भी ये यहाँ पर withstand करता है यानि high temperature और pressure को ये सह सकता है इसके बाद very sensitive to strain ये strain से sensitive है sensitive to chemical contamination है wireless यहाँ पर high लगती है ये यहाँ पर disadvantage है लेकिन एक और advantage है कि it can be used for the precision application platinum में एक और disadvantage रह सकता है कि ये थोड़ा सा expensive रहता है अगर मुझे दूसरा material इस्तमाल करना रहा और भी thin wire हम हमें बनाना पड़ता है और बना सकते है और वो एक chemically भी pure रहेगा लेकिन दोनों के इसमें हमें क्या रहता है तो length of wire जो रहती है वो ज्यादा लगेगी then copper जो रहता है ये corrosive environment के लिए suitable नहीं रहता है क्योंकि हमें पता है copper पे एक black color की oxide layer बनती है तो ये corrosive environment के लिए suitable नहीं है at high temperature the evaporation increases the resistance so overall ये हो गए materials used in the RTD दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आपके दोस्तों के साथ share कीजिए like कीजिए और comment कीजिए thank you